यह chapter rich dad poor dad के ऑथर Robert Kiyosaki ने लिखा है, जिसमें वो हमें यह बताएंगे कि उन्होंने अमीर बनने की शुरुआत कहाँ से करी। Audio book by millionaire minds. एक दिन जब मैं अपने अमीर डैडी के घर से वापस लौटा तो मुझे जैसी उम्मीद थी, मेरे साथ रहने वाले तीन साथी बियर पी रहे थे और टेलीविज़न पर बेसबॉल शो देख रहे थे। हर तरफ पिज़्ज़ा बॉक्स और बियर कैन बिखरे थे। जब मैं साझे लिविंग एरिया से गुजरा तो वे ज़्यादा कुछ नहीं बोले। उनकी नज़रें तो टीवी सेट पर ही जमी हुई थी। जब मैंने अपने कमरे में पहुंचकर अपना दरवाज़ा बंद किया तो मैं इस बात पर कृतज्ञ था कि हम सबके कमरे अलग-अलग थे। मुझे बहुत सोच विचार करना था। 25 साल की उम्र में मुझे आखिरकार कुछ बातें समझ में आई जो मुझे 9 साल की उम्र में समझ नहीं आई थी। वह उम्र जब मैंने पहली बार अमीर डैडी के साथ काम करना शुरू किया, मुझे एहसास हुआ कि मेरे अमीर डैडी ने दौलत की बहुत ठोस नींव रखी थी और इसके लिए बरसों तक कड़ी मेहनत की थी। उन्होंने शहर के एक गरीब इलाके से शुरुआत की थी। वे मितव्ययिता से जिए थे और उन्होंने जायदाद खरीदी थी और अपनी योजना पर कड़ी मेहनत की थी। अब मैं समझ गया था कि अमीर डैडी की योजना बहुत दौलतमंद बनने की थी। जब माइक और मैं हाई स्कूल में थे तो अमीर डैडी ने अपना दांव चला और हवाई इलाके के कई टापुओं में विस्तार किया, कारोबार खरीदे तथा अचल संपत्ति खरीदी। जब माइक और मैं कॉलेज में थे तो उन्होंने बहुत बड़ा दांव चला और होनोलुलु तथा वाइकिकी की कंपनियों में प्रमुख निजी निवेशकों में से एक बन गए। जब मैं वियतनाम से मरीन कॉर्प्स के लिए उड़ानें भर रहा था, तब उनकी दौलत की नींव बन रही थी। यह एक मजबूत और दृढ़ नींव थी। अब वे और उनका परिवार उनकी मेहनत के फलों का आनंद ले रहे थे। एक बाहरी टापू के गरीब इलाकों में रहने के बजाय वे होनोलुलु के सबसे समृद्ध इलाकों में रह रहे थे। वे सिर्फ ऊपर से ही नहीं अमीर दिखते थे, जैसा कि उस इलाके में रहने वाले कई लोग दिखते थे। मैं जानता था कि माइक और उसके डैडी अमीर थे, क्योंकि उन्होंने मुझे अपने ऑडिट किए हुए वित्तीय विवरण दिखाए थे। यह अवसर बहुत कम लोगों को मिलता था। दूसरी ओर मेरे अमीर डैडी की नौकरी उसी वक्त छूटी थी। वे राज्य सरकार की सीढ़ी पर चढ़ रहे थे, लेकिन फिर वे हवाई राज्य को चलाने वाले राजनैतिक अकाऊ की नज़रों से गिर गए। मेरे डैडी ने हर वह चीज़ खो दी जिसे हासिल करने के लिए वे काम कर रहे थे। जब वे गवर्नर पद के लिए अपने बॉस के खिलाफ चुनाव लड़े और हार गए, राज्य सरकार ने उनका नाम काली सूची में लिख दिया। अब वे दोबारा शुरुआत करने के लिए मजबूर थे। उनके पास दौलत की कोई नींव नहीं थी।
हालाँकि उनकी उम्र 52 साल थी और मेरी 25, लेकिन हमारी आर्थिक स्थिति बिल्कुल समान थी। हम दोनों ही के पास पैसे नहीं थे। हम दोनों ही के पास कॉलेज की शिक्षा थी और हमें नौकरी मिल सकती थी, लेकिन असली संपत्तियों के नाम पर हमारे पास कुछ नहीं था। उस रात हमने बिस्तर पर लेटे लेटे मैंने सोचा कि मेरे पास अपने जीवन की दिशा चुनने का दुर्लभ अवसर था। दुर्लभ इसलिए क्योंकि बहुत कम लोगों को दो पिताओं के जीवन का मार्ग की तुलना करने का अवसर मिलता है, जिसमें से वे अपने लिए सही मार्ग चुन सकते हैं। यह एक ऐसा चुनाव था जिसे मैंने हल्के में नहीं लिया। अमीर अपने निवेश कहाँ करते हैं? हालाँकि उस रात मेरे दिमाग में कई चीज़ें दौड़ रही थी, लेकिन यह विचार मुझे सबसे ज़्यादा चकरा रहा था कि कुछ निवेश सिर्फ अमीरों के लिए थे और बाकी निवेश सबके लिए। मुझे याद आया कि बचपन में जब मैं अमीर डैडी के लिए काम कर रहा था तो वे बस अपने कारोबार खड़ा करने के बारे में ही बोलते रहते थे, लेकिन अब जब वे अमीर बन गए थे तो वे बस अपने निवेश के बारे में ही बातें करते रहते थे, अमीरों का निवेश। उस दिन लंच पर उन्होंने स्पष्ट किया था, मैंने कारोबार इसलिए खड़े किए हैं ताकि मैं अमीरों के निवेशों में निवेश कर सकूँ। मेरे व्यवसाय बनाने का एकमात्र कारण यह है कि आपके व्यवसाय आपके लिए संपत्तियाँ खरीद सकते हैं। अगर मेरे कारोबार नहीं होते तो मेरे पास अमीरों के निवेशों में निवेश करने के लायक पैसे नहीं होते। निवेश खरीदने वाले कर्मचारी और निवेश के निवेश खरीदने वाले कर्मचारी और निवेश खरीदने वाले व्यवसाय के फ़र्क पर अमीर डैडी बहुत ज़्यादा जोर देते थे। उनका कहना था, जब आप कर्मचारी की हैसियत से खरीदते हैं तो अधिकतर निवेश बहुत महंगे पड़ते हैं, लेकिन अगर मेरा व्यवसाय मेरे लिए निवेश खरीदता है तो वे ज़्यादा सस्ते साबित होते हैं। मैं उनकी बात का मतलब नहीं जानता था, लेकिन इतना ज़रूर जानता था कि यह फ़र्क महत्वपूर्ण है। मैं अब यह पता लगाने के लिए उत्सुक और व्यग्र था कि यह फ़र्क क्या था। अमीर डैडी ने कॉरपोरेट और कानून का अध्ययन किया था तथा उन कानूनों को लाभ उठाते हुए बहुत सा पैसा बनाने के तरीके भी खोजे थे। जब मैं उस रात सोने गया तो इस बात को लेकर बहुत रोमांचित था कि मैं अगले दिन सुबह अमीर डैडी को फ़ोन करूँगा। अलग अलग क्वाड्रेंट के अलग अलग रास्ते। बचपन में मुझे यह बात समझ नहीं आती थी कि पैसे के बारे में किस डैडी की बात मानूं। दोनों ही अच्छे इंसान थे, दोनों ही मेहनती थे, दोनों ही शक्तिशाली और करिश्माई व्यक्तित्व के धनी थे। दोनों ने ही कहा कि मुझे कॉलेज जाना चाहिए और सेना में भर्ती होकर अपने देश की सेवा करनी चाहिए। लेकिन उन्होंने पैसे के बारे में एक जैसी बातें नहीं कही या इस बारे में एक सी सलाह नहीं दी। बड़े होने पर मुझे क्या बनना चाहिए? अब मैं अपने अमीर डैडी और गरीब डैडी को चुने हुए करियर मार्गों के परिणाम की तुलना कर सकता था। मेरे गरीब डैडी ने मुझे सलाह दी थी, स्कूल जाओ, अच्छे ग्रेड लाओ और फिर अच्छे लाभों वाली कोई सुरक्षित नौकरी खोजो। वे इस करियर की मार्ग की अनुशंसा कर रहे थे।
दूसरी तरफ मेरे अमीर डैडी ने कहा था, व्यवसाय बनाना सीखो और अपने व्यवसाय के माध्यम से निवेश करो। वे इस करियर मार्ग की अनुशंसा कर रहे थे जो इस तरह दिखता था। कैश फ्लो क्वाड्रेंट के हर क्वाड्रेंट में पाए जाने वाले लोगों के बीच बुनियादी, भावनात्मक और तकनीकी अंतर होता है। ये भावनात्मक और तकनीकी अंतर महत्वपूर्ण है क्योंकि अंततः इन्हीं से यह तय होता है कि कोई इंसान किस क्वाड्रेंट को पसंद करता है और उससे संचालित होता है। मिसाल के तौर पर जिस व्यक्ति को नौकरी की सुरक्षा की ज़रूरत होती है, उसके ई क्वाड्रेंट चुनने की सर्वाधिक संभावना होती है। ई मतलब एम्प्लॉय, जो कि दूसरों के लिए काम करते हैं। ई क्वाड्रेंट में जीवन के सभी क्षेत्रों के लाभ शामिल होते हैं, कंपनियों के दरबान से लेकर प्रेसिडेंट तक। जिस व्यक्ति को अपने दाम पर चीज़ें करने की ज़रूरत महसूस होती है, वे अक्सर एस क्वाड्रेंट में पाया जाता है। एस मतलब सेल्फ एम्प्लॉयड, जो कि खुद के लिए काम करता है। स्वरोजगार या छोटे व्यवसाय का क्वाड्रेंट। मैं यह भी कहता हूँ कि एस का मतलब विशेषज्ञ, अकेला और स्मार्ट भी होता है, क्योंकि डॉक्टर, वकील, अकाउंटेंट और अन्य तकनीकी परमादर्शताएं जैसे पेशेवर लोग इस क्वाड्रेंट में पाए जाते हैं। कैश फ्लो क्वाड्रेंट पुस्तक बताती है कि एस क्वाड्रेंट जहां अधिकतर छोटे व्यवसाय के मालिक काम करते हैं और बी क्वाड्रेंट जहां बड़ी कंपनियां पाई जाती हैं, में क्या फ़र्क होता है। इस पुस्तक में हम तकनीकी अंतरों के बारे में अधिक विस्तार से बात करेंगे, क्योंकि अमीर लोगों और बाकी हर व्यक्तियों के बीच यही फ़र्क होता है। इस पुस्तक की audiobook आपको इस चैनल पर मिल जाएगी। अपनी पैसों की समझ के बारे में दोबारा से शुरुआत करें। जब अमीर डैडी अपने कारोबार संबंधी मसलों पर चर्चा करते थे, तब मैं उनके रेस्तरां की टेबल पर कई घंटे बैठा रहता था और वहाँ होने वाली चर्चाओं में चुपचाप बैठा बैठा कॉफ़ी की चुस्कियाँ लेता रहता था, जबकि अमीर डैडी अपने बैंकरों, अकाउंटेंट्स, वकीलों, शेयर दलालों, अचल संपत्ति के दलालों, वित्तीय नियोजकों और बीमा एजेंटों से बात करते रहते थे। यह मेरा व्यावसायिक शिक्षा का शुरुआत थी। 9 से 18 साल की उम्र के बीच मैंने घंटों तक इन लोगों की जटिल कारोबारी समस्याएं सुलझाते हुए सुनी थी, लेकिन टेबल पर मिलने वाले वे सबक तब ख़त्म हो गए जब मैं न्यूयॉर्क में कॉलेज की पढ़ाई करने 4 साल के लिए चला गया, जिसके बाद नेवी में मैंने 5 साल तक उनकी सेवा की। अब मेरे कॉलेज की शिक्षा पूरी हो गई थी और मेरे सैन्य कर्तव्य लगभग समाप्त हो गए थे, इसलिए मैं अमीर डैडी से दोबारा सबक सीखने के लिए तैयार था।
मैंने अमीर डैडी को फ़ोन किया और कहा कि मैं अपने सबक दोबारा शुरू करने के लिए तैयार हूँ। अमीर डैडी ने कारोबार माइक के नाम कर दिए थे और आधे रिटायर हो चुके थे। वे दिन भर गोल्फ खेलने के बजाय कुछ और करने की तलाश में थे। जब माइक उनके साम्राज्य को चलाने में व्यस्त था तो अमीर डैडी और मैंने वाइकिकी के तट पर एक होटल में लंच किया। धूप सुहानी थी, समुद्र सुंदर था, हवा मंथर गति से चल रही थी और पूरा दृश्य स्वर्ग के और पूरा दृश्य स्वर्ग के उतने करीब था जितना कि हो सकता था। अमीर डैडी मुझे यूनिफॉर्म में देखकर चौंक गए। पहले कभी उन्होंने मुझे यूनिफॉर्म में नहीं देखा था। उन्होंने तो मुझे बच्चों जैसी अनौपचारिक पोशाक में ही देखा था, जैसे शॉर्ट्स, जीन्स और टी शर्ट। मेरा अंदाज़ा है कि उन्हें आखिरकार यह एहसास हो गया कि हाई स्कूल छोड़ने के बाद मैं बड़ा हो गया था और मैंने बहुत सारा संसार देख लिया था तथा युद्ध में लड़ा भी था। मैं मीटिंग में यूनिफॉर्म पहनकर इसलिए गया था क्योंकि मैं उड़ानों के बीच था और मुझे शाम उड़ान भरने के लिए छावनी लौटना था। तो हाई स्कूल छोड़ने के बाद तुम यह कर रहे हो? अमीर डैडी ने कहा। मैंने अपना सिर हिलाया और कहा, न्यूयॉर्क में सैन्य अकादमी में चार साल और नेवी में चार साल, बस एक और साल बचा है। मुझे तुम पर बहुत गर्व है, अमीर डैडी ने कहा। धन्यवाद, मैंने जवाब दिया, लेकिन सेना की यूनिफॉर्म से बाहर निकलना अच्छा रहेगा। यह सचमुच मुश्किल होता है जब युद्ध की खिलाफत करने वाली हिप्पी और बाकी लोग आपकी ओर देखकर थूकते हैं या आपको घूरते हैं या बच्चों का कातिल कहते हैं। मैं बस यही उम्मीद कर रहा हूँ कि हम सभी के लिए अच्छा रहेगा अगर यह जल्दी से ख़त्म हो जाए। मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि आपके बेटे माइक को इसमें नहीं जाना पड़ा, अमीर डैडी ने कहा। वह तो सेना में नाम लिखाना चाहता था, लेकिन खराब सेहत के कारण उसे बाहर रहना पड़ा। वह खुशकिस्मत था, मैंने जवाब दिया। इस युद्ध में मैंने कई दोस्त खो दिए, माइक को भी खोना बहुत बुरा लगता। अमीर डैडी ने अपना सिर हिलाया और पूछा, तो अब तुम्हारा सैन्य अनुबंधन अगले साल पूरा होने वाला है, इसके बाद तुम्हारी क्या योजनाएँ हैं? देखिए, एक एयरलाइंस मेरे तीन मित्रों को पायलट की नौकरी दे रही है। वैसे इस वक्त कहीं भी नौकरी मिलना मुश्किल है, लेकिन उनका कहना है कि वे अपने संपर्क सूत्रों के माध्यम से मुझे भी नौकरी दिलवा सकते हैं। तो तुम एयरलाइन की नौकरी करके विमान उड़ाने के बारे में सोच रहे हो? अमीर डैडी ने पूछा। मैंने धीरे से सिर हिलाया। देखिए, मैं इस वक्त भी यही तो कर रहा हूँ, इसी बारे में सोच रहा हूँ। इस नौकरी में तनख्वाह अच्छी है, लाभ अच्छे हैं और इसके अलावा मेरे उड़ान का अनुभव भी काफ़ी अच्छा रहा है। मैंने कहा, युद्ध में विमान उड़ाने से मैं काफ़ी अच्छा पायलट बन गया हूँ। अगर मैं किसी छोटी एयरलाइन के साथ एक साल उड़ लूँ और थोड़ा मल्टी इंजन अनुभव हासिल कर लूँ तो मैं किसी बड़ी एयरलाइन में नौकरी करने के लिए तैयार हो जाऊँगा।
तो तुम्हारे ख्याल से तुम यही करने जा रहे हो? अमीर डैडी ने कहा। नहीं, मैंने जवाब दिया। मेरे डैडी के साथ जो हुआ और माइक के घर पर आप दोनों के कल लंच पर बातचीत हुई, उसके बाद तो नहीं। मैं कल रात तक घंटों तक जागता रहा और निवेश के बारे में आपकी कई बातों के बारे में सोचता रहा। मुझे एहसास हुआ कि अगर मैंने एयरलाइंस वाली नौकरी कर ली तो मैं किसी दिन मान्यता प्राप्त निवेशक तो बन सकता हूँ, लेकिन उस स्तर के आगे कभी नहीं जा सकता। अमीर डैडी खामोशी में बैठे रहे और उन्होंने हल्के से सिर हिलाया। फिर वे धीमी आवाज़ में बोले, तो मैंने जो कहा था वह तुम्हारे अंदर उतर गया। बहुत ज़्यादा, मैंने जवाब दिया। आपने बचपन में मुझे और माइक को जो सबक दिए थे, मैं उन पर अब विचार कर रहा हूँ। अब मैं वयस्क हो गया हूँ और उन सबकों में मुझे नया अर्थ नज़र आने लगा है। और तुम्हें कौन सा सबक याद आया? अमीर डैडी ने पूछा। मुझे याद है कि आपने हर घंटे दस सेंट की नौकरी वापस ले ली थी और मुझे मुफ्त में काम कराया था। मैंने जवाब दिया, तनख्वाह का आदी ना होने का यह सबक मुझे अभी भी याद है। अमीर डैडी हंसे और बोले, काफ़ी मुश्किल सबक था। हाँ, वह बात तो है, मैंने जवाब दिया, लेकिन यह बेहतरीन सबक है। मेरे डैडी तब आप पर बहुत नाराज़ हुए थे, लेकिन अब वे 52 साल की उम्र में तनख्वाह के बिना जीने की कोशिश कर रहे हैं। वह सबक सीखते समय मेरी उम्र सिर्फ नौ साल की थी। कल माइक के घर लंच करने के बाद मैंने संकल्प लिया है कि मैं नौकरी की सुरक्षा से चिपक कर अपनी ज़िंदगी नहीं गुजारना चाहता, सिर्फ इसलिए क्योंकि मुझे तनख्वाह की ज़रूरत है। इन सब बातों की वजह से मुझे नहीं लगता कि मैं एयरलाइंस वाली नौकरी करना चाहता हूँ, इसलिए मैं यहाँ आज आपके साथ लंच कर रहा हूँ। मैं आपके सबकों की समीक्षा करना चाहता हूँ कि पैसे से अपने लिए काम कैसे कराया जाए ताकि मुझे पैसों के लिए काम करने में ज़िंदगी ना बितानी पड़े। इसीलिए मैं यहाँ आज आपके साथ लंच कर रहा हूँ। मैं आपके सबकों की समीक्षा करना चाहता हूँ कि पैसों से अपने लिए काम कैसे कराया जाए ताकि मुझे पैसों के लिए काम करने में ज़िंदगी ना बितानी पड़े। लेकिन इस बार मैं वयस्क के रूप में आपसे यह सबक सीखना चाहता हूँ। सबकों को ज़्यादा मुश्किल बनाएं और मुझे अधिक विस्तार में बताएं। और मेरा पहला सबक क्या था? अमीर डैडी ने पूछा। अमीर लोग पैसों के लिए काम नहीं करते, मैंने तुरंत जवाब दिया। वे जानते हैं कि पैसे से अपने लिए काम कैसे कराया जाए। अमीर डैडी के चेहरे पर एक मुस्कान खिल गई। वे जानते थे कि मैंने बचपन के वर्षों में उनकी बात गौर से सुनी थी। बहुत बढ़िया, उन्होंने कहा, और यही निवेशक बनने का आधार है। सारे निवेशक सीखते हैं कि पैसे से अपने लिए कड़ी मेहनत कैसे कराई जाए, और यही बात मैं सीखना चाहता हूँ। मैंने धीरे से कहा, मैं सीखना चाहता हूँ और आपका दिया ज्ञान अपने डैडी को भी सिखाना चाहता हूँ। वे इस वक्त बहुत बुरे हाल में हैं और 52 साल की उम्र में दोबारा शुरू करने की कोशिश कर रहे हैं।
मैं जानता हूँ, अमीर डैडी ने कहा, मैं जानता हूँ। इस तरह एक धूप भरे दिन जब सर्फिंग करने वाले गहरे नीले समुंदर की सुंदर लहरों पर सवारी कर रहे थे, निवेश पर मेरे सबक शुरू हो गए। सबक पांच चरणों में थे। हर चरण मुझे अमीर डैडी की विचार प्रक्रिया और उनकी निवेश योजना की समझ के अधिक ऊंचे स्तर पर ले गया। सबक मानसिक तैयारी और अपना नियंत्रण संभालने से शुरू हुए, क्योंकि यही वह एकमात्र जगह है जहां निवेश सचमुच शुरू होता है। अंतिम निष्कर्ष में यह अपना नियंत्रण खुद लेने से शुरू और ख़त्म होता है। अमीर डैडी की निवेश योजना के पहले चरण में मानसिक तैयारी के सबक हैं, क्योंकि निवेश सचमुच शुरू होने से पहले इसकी बहुत ज़रूरत होती है। जब मैं 1973 में नेवी की छावनी में एक गंदे कमरे में उस रात अपने छोटे से पलंग पर लेटा हुआ था, तब मेरी मानसिक तैयारी शुरू हो गई थी। माइक खुशकिस्मत था कि उसके पास एक ऐसे पिता थे जिन्होंने भारी दौलत हासिल की थी। मैं उतना खुशकिस्मत तो नहीं था। कई मायनों में वह मुझसे पचास साल आगे था। मैंने तो अब तक शुरुआत भी नहीं की थी। उस रात मेरे पास दो विकल्प थे, नौकरी की सुरक्षा खोजूं या जिस मार्ग को मेरे डमी डैडी ने चुना था, या फिर असल दौलत की नींव डालूं जिस मार्ग को मेरे अमीर डैडी ने चुना था। उस रात मैंने इन दोनों विकल्पों के बारे में चुनाव करने की मानसिक तैयारी शुरू कर दी। निवेश की प्रक्रिया दरअसल यहीं से शुरू होती है और यहीं पर निवेश पर अमीर डैडी के सबक भी शुरू होते हैं। यह एक बहुत व्यक्तित्व निर्णय से शुरू होती है। अमीर, गरीब या मध्यवर्गीय बनने की मानसिक चुनौती। यह एक महत्वपूर्ण निर्णय है क्योंकि जीवन में अब जो भी आर्थिक स्थिति, चाहे यह अमीर हो या गरीब या मध्यवर्गीय, चुनते हैं, उसके बाद आपके जीवन में हर चीज़ बदल जाती है। अब हम इसके अगले पार्ट में यह देखेंगे कि अमीर डैडी ने।